हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका TEJAS CIVILS में। So finally UP prelim, UPPCS prelims का रिज़ल्ट आ गया और जैसा कि लास्ट वीडियो में बात हुई थी, हो सकता है कि इस वीक में आए। तो लास्ट वीडियो जिस दिन मैंने पोस्ट किया था उसके उस दिन उसके शाम में ही ये रिज़ल्ट आ गया, रात को नौ बजे के आसपास आया। मैंने उस दिन वीडियो नहीं बनाया, उसके मतलब नेक्स्ट डे भी वीडियो नहीं बनाया और ये शायद दो दिन पहले, अब दो दिन हो गए, ट्वेंटी सिक्स को आया था रिज़ल्ट। तो रीज़न ये था कि पहली बात तो I was getting hundred three plus question सही हो रहे थे मेरे, नेगेटिव हटा के, और तो मैं सेफ़ था। लेकिन सही बताऊँ तो जिस दिन रिज़ल्ट आने वाला था उस दिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी मालूम चल रही थी कि आठ क्वेश्चन डिलीट कर दिए, दस क्वेश्चन डिलीट कर दिए, तो मेरा भी हाथ काँप रहा था यार, सही बताऊँ तो, कि पता नहीं मेरा भी होगा कि नहीं होगा। दूसरी बात ये थी <clears throat> lowest post निकली है, लोएस्ट पोस्ट है ये, इस पर बात करेंगे आगे कि 254 सीट पे पोस्ट पे रिजल्ट आया हुआ है। तो you never know कि कट ऑफ कहाँ जाके रुकने वाला है, अगर आप दस दस क्वेश्चन डिलीट कर रहे हो उसके बाद क्या होने वाला है, ठीक। दूसरी बात यह है कि वीडियो ना बनाने का रीज़न ये भी था कि मेरे कई बहुत ही क्लोज़ दोस्त और जो कि बहुत अच्छे थे प्रिपरेशन में, उनका नहीं हुआ। तो आप अपने मतलब एक यूट्यूबर्स के census देखोगे तो यूट्यूबर तो अभी हम कंटेंट क्रिएशन में तो इतने बड़े कंटेंट क्रिएटर भी नहीं हुए हैं कि अपनी फीलिंग्स को साइड रख के बस हमको व्यूज़ के लिए जाना है। तो बेसिकली हम यहाँ पे इसलिए हैं क्योंकि आपकी अपने थॉट्स शेयर कर सकें किसी चीज़ पे और कुछ हमें पता है पहले से तो आपको एक गाइडेंस प्रोवाइड कर सके अगर कुछ आता है सही से तो। That totally depends on you कि आप उसको कैसे जज करते हो, राइट। तो ये इस ये मेनली मोटिव है इस यूट्यूब चैनल का। और थोड़ा सा थोड़ा सा एक्स फैक्टर वाली चीज़ें बतानी है आपको जो आउट ऑफ बॉक्स जो आप सोच सकते हैं किसी तरीके से, ठीक। तो उस दिन तो नहीं बनाया, तो आज सोचा कि कुछ बातें करनी ज़रूरी हो जाती हैं कि इतने जो ना हार्ट ब्रेक्स हुए हैं इस प्रिपरेशन और इस रिज़ल्ट की वजह से। जैसे मैं बताऊं आपको दो तीन लोगों के बारे में कि आ, आ, मेरा एक फ्रेंड है, है ना, लास्ट ईयर का D Y S P selected है और उसके uppsc में उसने uppsc का इंटरव्यू दिया था लास्ट ईयर। अनफॉर्चुनेटली uppsc का इंटरव्यू कन्वर्ट नहीं हुआ और अन, इतना अनफॉर्चुनेट है ना, पिछले अनफॉर्चुनेट है पिछला कुछ महीना उसके लिए, ठीक है, कि उसका uppsc prelims, UPSC prelims clear नहीं हुआ, उसका UPSC prelims clear नहीं हुआ, फिर उसका UPPCS का भी प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ। तो जिस दिन रिज़ल्ट आया हम लोग साथ ही बैठे थे, मतलब मैं फिर गया मिलने उससे, और ही वॉज टेलिंग मी कि यार uppsc का प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, इतना नहीं खला मुझे जितना uppcs का प्रीलिम्स नहीं क्लियर होने पे खल रहा है अभी। तो <clears throat> ऐसे बहुत, I am really sorry, बहुत लोग हैं ऐसे कि जो कर, जो मतलब बहुत अच्छा स्कोर ला रहे थे। और आ, मेरा एक और फ्रेंड है जिसके 93 क्वेश्चंस बन रहे थे, उसका नहीं क्लियर हुआ और वो दो दिन से उसका मोबाइल ऑफ था। समझ तो मैं गया ही था, लेकिन व्हाट्सएप मैसेज करने पे मैंने पूछा कि भाई क्या हो गया, फ़ोन क्यों ऑफ किए हुए हो। और जब उसने बताया यार पचास लोग फ़ोन कर रहे हैं पूछने के लिए कि क्या हुआ, मेरा रिज़ल्ट कैसा है, तो मैं बताने का मन नहीं कर रहा, इस टॉपिक पे बात करने का मन नहीं कर रहा कि इसके आगे मैं क्या पढ़ूँ, अब कैसे प्रिपरेशन करूँ कि मेरा सिलेक्शन या फिर प्रीलिम्स में हो जाए। प्रीलिम्स में मेरा नहीं हुआ, उसने भी दो uppsc के मेंस लिखे हुए हैं, अनफॉर्चुनेटली अटैम्प्ट ख़त्म हो गए। तो अब नेचुरली जो चीज़ आती है कि आपको इतना तो विश्वास रहता है कि आप यहाँ पे अच्छा करोगे ही करोगे। इसी तरह मैं देख रहा था कि बहुत लोगों ने कमेंट किया हुआ था पिछले वीडियोस में मेरे, और कुछ लोग, कुछ लड़कियाँ थीं, है ना, कुछ लड़के थे, और बहुत अच्छा स्कोर आ रहा था उनका। एग्जामिनेशन देखा जाए तो अगर नेचुरल कोरोलरी देखी जाए ना कि जितनी सीट पोस्ट आ रही थी पिछले सालों में, उस हिसाब से इस साल भी एटलीस्ट 350 प्लस सीट्स होनी चाहिए थी, ठीक। और आप ये सोचो कि 254 जो सीट है इसमें लगभग लगभग 60 सीट्स जो है ना, 60 पोस्ट कह लीजिए, वो स्पेशलाइज्ड पोस्ट है, मतलब स्पेशल रिक्वायरमेंट खोजता है। तो कहने के लिए आ, कह सकते हैं ना कि एग्जीक्यूटिव पोस्ट आपके पास कितनी बचती है, 190 सीट्स बचती हैं। अब इस नब्बे, 190 सीट्स में आप नेचुरल सी बात है कि कट ऑफ कितनी जाती है, क्या नहीं जाती है। बहुत ढेर सारे लोग बोल रहे हैं तिरानवे कट ऑफ गई है, चौरानवे कट ऑफ गई है। अब उस पर ना ज़्यादा डिस्कशन करने का कोई फ़ायदा है नहीं यार, समझो कि डिस्कशन करने का फ़ायदा है नहीं, क्योंकि जब आप क्वेश्चंस 10 से मतलब 10 कर करीब करीब क्वेश्चंस चेंज या डिलीट कर दोगे, चेंज या डिलीट कर दोगे, ठीक है, और आप सीट्स जो है या फिर पोस्ट जो है उसको मिनिमम पे ला दोगे, ठीक है, मिनिमम पे ला दोगे, तो फिर कट ऑफ की डिस्कशन करने का मतलब क्या रह जाता है। और दूसरी बात यह है, जिन 4000 लोग का सिलेक्शन हुआ है प्रीलिम्स के बाद, ठीक है, उनके लिए भी अब कट ऑफ मायने नहीं रखता। और जो लोग बाहर हो गए हैं, जो ठीक है, जो आउट हैं इस रेस से, उनके लिए भी आज के दिन में कट ऑफ का डिस्कशन मायने नहीं रखता। लेकिन जो चीज़ मायने रखती है उस पर कुछ चीज, कुछ, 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 उन कुछ पॉइंट्स पे ना डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है एज अ सीनियर प्लेयर, है ना, और एज अ मतलब जिसने बहुत कुछ देखा है, अपने अगल बगल सेलेक्टेड लोग को देखा है और इस प्रॉपर प्रॉपर सिलेक्शन के प्रोसेस को तीनों फेज़ को देखा है, क्रॉस किया हुआ है, तो I know few things, या फिर मैं जो अपने एक ख़राब फेज़ में देखा है कि इमोशंस हाई होने पे जब आपके बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हो, आप प्रिपरेशन करते हो और आप फेलियर देखते हो, तो अगर उस समय आपको क्या ऐसा करना चाहिए और किन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, उस पर बात करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए उन कुछ पॉइंट्स से बात करते हैं कि जो आपको ध्यान देना है अभी। तो first thing first, why it is not the right time to lose hope. आप ये समझो कि ये जो प्रीलिम्स था बहुत ही हार्ड फॉट प्रीलिम्स था, अच्छा किया आपने, है ना। जिनके भी 85 अबव क्वेश्चंस आपके बन रहे थे, you did very well, है ना। आप इस पर मत जाओ कि यार आप क्या ख़राब कर दिया आपने, क्यों नहीं हुआ। जो लोग स्पेशली बस uppcs के लिए फोकस करते हैं, ठीक है ना, उनके लिए मैं समझ सकता हूँ कि एक साल पूरा आपके लिए अब एक साल खाली बीतने का गेम है, है ना। आगे पूरा एक साल आपको लिख रहा होगा कि यार कुछ है नहीं हमारे पास। लेकिन यार यही चीज़ है, जब आप इमोशनल होते हो, जब आपके इमोशंस बहुत हाई होते हैं, तब आपको ये सोचना होता है कि अगर यहाँ हम एक साल बैठे रहे तो हम हम कितना ज़्यादा अपने आप को कितना सही कर रहे हैं और कितना गलत कर रहे हैं, ठीक। तो अभी आप अपने आप को रीओरिएंट करो। रीओरिएंटेशन का मतलब ये होता है कि आप ये देखो कि अगर आप देखो दो दो तरह के लोग हैं, है ना। पहली बात तो एक इंग्लिश मीडियम वाले लोग हैं, ठीक है, और दूसरे हैं हिंदी मीडियम वाले लोग हैं, ठीक। अब दोनों के ऑप्शंस अलग-अलग हैं, कुछ कुछ जगह पे कॉमन ऑप्शंस हैं। हिंदी मीडियम वाले लोगों के लिए ऑप्शंस क्या क्या हैं कि आप bpsc दे दो, ठीक है, आपका R O A R O आ रहा है, ठीक है। अब जैसे यूट्यूब पटा हुआ है, रोज़ कहानी चलती है कि आज ये आएगा, कल वो आएगा, ये आपको सिलेबस बता दें, वो सिलेबस, सिलेबस तो इतना आसान है यार दोस्त, मतलब कि कहने का हद नहीं कि, और प्री वाई क्यूज़ पकड़ लो, इतने इससे ज़्यादा एकेडमिक, मतलब इससे ज़्यादा एकेडमिक एग्जाम कोई है नहीं uppcs का। सिंपल एकेडमिक एग्जाम है। 140 क्वेश्चन को भी आप जो जीएस वाले हैं जो प्रीलिम्स में आते हैं उसको भी आ, मतलब उसको एनालाइज करके ना उसको फर्केट करना स्टार्ट करो, काटो और उसको रख दो कि डाइसेक्ट करके कि इस इस फील्ड से ये क्वेश्चन आते हैं, इस फील्ड से ये क्वेश्चन आते हैं, आपका सामने है, कोई दिक्कत नहीं है। सेम इसी तरह bpsc है, प्रीलिम्स थोड़ा टफ होता है, मेंस आपके लिए ईजी हो जाता है। अब आता है कि और क्या ऑप्शंस है हमारे लिए। ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी है bpsc, ठीक है। आर ओ आर ओ थोड़ा सा टफ हो जाता है क्योंकि उसमें ऐसे भी हिंदी में आता है और हिंदी का जो वेटेज होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। मैंने ये खुद फील किया हुआ है, मैंने ए आर ओ का मेंस दिया था क्योंकि मेरे हिंदी में प्रीलिम्स में कम हो गए थे, तो ए आर ओ का मुझे मेंस आया था, तो मैंने दिया था, तो मुझे ये फील हुआ था, मैं इंग्लिश मीडियम से आता हूँ कि उस समय मुझे बहुत कमांड नहीं हुआ करती थी, तो वो लेटर्स लिखना, एस्से लिखना, फिर वो मेंस का एस्से लिखना, तो ढेर सारी चीज़ें बहुत कमांड खोजती हैं आपकी इंग्लिश लैंग्वेज पे, ठीक है। अब आता है और क्या ऑप्शंस हैं।
ऑप्शंस ये भी हैं कि अगर दो जुलाई को आपने ईपीएफओ का फॉर्म भर रखा है तो उसको अच्छे से दो, ठीक है। फिर आता है एक और ऑप्शन है, कल कल एक और फॉर्म आया जो कि था आपका आरएएस का, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का फॉर्म आया हुआ है। दूसरा मैंने आपको बता ही चुका हूँ bpsc का फॉर्म आया हुआ है। तीसरा आपका खुद के स्टेट का है तो आर ओ ए आर ओ का फॉर्म आया है। अब यार लोग कहेंगे कि इस इन फॉर्म्स को भरने से क्या होगा, दूसरे स्टेट का है। देखो अपने अपने आप को एक साल के लिए कैसे खाली रखोगे, ठीक है। और यही टाइम है आपको अपने मेंस पे, अगर आप टोटली uppcs को टारगेट कर रहे हो कि नहीं इसके अलावा हम और कुछ नहीं देंगे, तो अपने मेंस पे काम करो, अपने नोट्स बना लो, ठीक है, अपने नोट्स बना लो और बना के रख लो, है ना, और उसको हो सके तो पीयर रिव्यू करवा लो, ठीक है। पीयर रिव्यू क्या होता है कि आपने अगल बगल जो लोग लड़के प्रिपरेशन कर रहे हैं, बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, जो बहुत ही सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो आपके सीनियर्स हैं, जो ये मेंस दे चुके हैं, उनसे पीयर रिव्यू करा लो, उनसे बात करो कि क्या होना चाहिए कंटेंट में, क्या नहीं होना चाहिए, क्या आप प्रोड्यूस कर सकते हो टेस्ट में, मतलब अपने टेस्ट सीरीज़ में या फिर आ, जो आपके मेंस के आंसर में, और क्या इम्प्रैक्टिकल है प्रोड्यूस करना जो लेकिन आपके नोट्स में है और आपके नोट्स को हैवी बना रहे हैं, राइट। तो इस चीज़ पे काम करना बहुत ज़रूरी है, ठीक। तो फिर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट पे आने से पहले एक और चीज़ बोलूँगा कि अभी अगर आपको टेस्ट सीरीज़ ना ज्वाइन कर पाओ, ठीक है, नेक्स्ट टेस्ट सीरीज़ ना ज्वाइन कर पाओ, तो आप कम से कम एक काम करो, पी वाई क्यूज़ जो है ना, जिन लोगों का प्रीलिम सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक है, इस साल, तो वो पी वाई क्यूज़ के क्वेश्चन सॉल्व कर लें, आपके पास एनफ पी वाई क्वेश्चन हैं। और दूसरा एक काम करो कि uppsc के जो पी वाई क्यूज़ हैं कहीं से सॉल्व मिल जाए ना, हिंदी या इंग्लिश में, उसको एक बार ज़रूर देखो, क्योंकि आप ये समझो कि G S G S one two three four, अब फोर तो वैसे भी यूपी के क्वेश्चन नहीं आते थे, लेकिन वन से थ्री से वन से लेकर थ्री तक जो जीएस का पेपर है ना, वो खाली हो चुका है। खाली किससे हो चुका है? यूपी के क्वेश्चन से खाली हो चुका है। तो अब ये ध्यान देना आपके लिए बहुत ज़रूरी रहता है कि वो जो खाली जगह है ना, उसको प्रॉपर स्टैंडर्ड क्वेश्चन से भरा जाएगा। तो आपको, आप ये समझो कि या तो टू द पॉइंट क्वेश्चन आने वाले हैं, या फिर स्टैंडर्ड क्वेश्चन कहाँ से उठ के आने वाले हैं, आपके uppsc के पी वाई क्यूज से, ठीक। तो यहाँ से इसलिए मैं कहूँगा कि ये होप को लूज़ करने का समय नहीं है, यहाँ से एनर्जाइज होने का समय है। अगर अपने अंदर अपने आप समझते हो कि आप वुड बी सिविल सर्वेंट हो, है ना, आप सिलेक्शन होने लायक हो, अगर आप अपने आप को ये बिलीव दे दिखा सकते हो, तो ये यार अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, मैंने देखा है अप्स एंड डाउन्स, है ना। इसलिए आपको सजेशन दे रहा हूँ कि ये टाइम्स में आ, मेरे फादर साहब की डेथ के बाद आ, मुझे ये लगा था कि मैं अब प्रिपरेशन नहीं कर पाऊँगा, और उसी टाइम उसके बाद कोविड आया, कोविड में सब अगल बगल के लोग जा रहे थे, तो मुझे लगा ना कि अब अपना भी अंत निकट है, ठीक है, और कुछ भी पॉजिटिविटी नहीं दिखती थी। लेकिन उसके बाद भी रूप रीग्रुप किया, और उसके बाद मैंने दो uppsc के UPPCS का अटेम्प्ट इंटरव्यू दे चुका हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि आप जो आपके पास एक लौती चीज़ है ना, होप है, है ना, होप पे काम करो, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट पे आते अब आता है पॉइंट ये है कि भाई now you need to understand your exam और मोस्ट इंपॉर्टेंटली your commission. पहली बात तो ये है कि एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज हो रहा है, ठीक, एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज हो रहा है। अब आप आपको ये रीग्रुप करना पड़ेगा, आपके प्रिपरेशन को प्रिपरेशन को चेंज करना पड़ेगा कि आप अब अब जाके उस प्रिपरेशन one liner अप्रोच से नहीं कर सकते एग्जामिनेशन को, ठीक। आप क्रिटिकल थिंकिंग चाहिए, आपको एसर्शन रीजन पे काम करना पड़ेगा, आपको टू या आप टू या कह लीजिए मल्टीपल स्टेटमेंट क्वेश्चंस पे काम करना पड़ेगा। तो इन चीज़ों पे अब आपको काम करना पड़ेगा। आपका यूपीपीसीएस एग्जामिनेशन जो है ना वो चेंज हो रहा है और चेंज होगा और चेंज होता रहेगा। आप स्टैगनेंट मत रहिए, अब अपने आप को एडमिट मत बनाइए, आप अपने ढीठ मत बनाइए कि नहीं यार हम जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसी से एग्जाम निकालेंगे। नहीं, चेंज होना ही ये वास्तविकता है, इस नीच इस प्रकृति का एक एकमात्र नियम है कि अगर आप चेंज नहीं होंगे तो ख़त्म हो जाएंगे, राइट। तो और दूसरी बात ये कि आप अपने कमीशन को समझिए, आयोग जो है आपका ना वो बहुत ही मतलब कह सकते हैं इससे गंदगी वाली हरकत नहीं हो सकती। एक ही काम है आपका, एक सही से एग्ज़ाम कराना, है ना, और आपको ये इंश्योर करना कि आपके पोस्ट आपके पास आते रहें, उस पर डिसीजंस लेते रहो आप, वो भी नहीं हो पाया, ठीक। आप ये समझो कि अगर अगर ये बात सही है कि दस के क्वेश्चन आसपास क्वेश्चंस डिलीट हुए हैं, है ना, या फिर चेंज हुए हैं, इनका मार्क आंसर उसका चेंज हो रखा है, तो यार ये कितनी मतलब मतलब आप क्या कहोगे, पथेटिक कंडीशन है किसी भी किसी भी कमीशन की। आप डेढ़ सौ क्वेश्चन बना रहे हो, उसमें से आप काटते पीटते एक सौ चालीस क्वेश्चन पे आ गए, और बच्चे जो वो दस क्वेश्चन में फंसे हुए हैं उनका तो लाइफ ख़त्म है ना, एक साल तो ख़त्म है ना। फिर आता है कि आपको पोस्ट नहीं बढ़ा पा रहे हो, कहें सुनने में आया कि सौ सीट्स ऐड हो सकती थी लेकिन ये लोग डिसीजन नहीं ले पाए। कौन मतलब आपको फिर वहाँ बैठने का मतलब मतलब क्या है फिर, ठीक है, कि हर चीज़ के पीछे आप ये नहीं बोल सकते ना कि हमने तो करप्शन ख़त्म कर दिया, करप्शन ख़त्म कर दिया। अरे करप्शन ख़त्म कर दिया और बाकी चीज़ें भी तो करो, अच्छी चीज़ें जो जिस पे सारे का सारा एग्जामिनेशन डिपेंड करता है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि आपका आयोग जिस तरह से है ना उस तरह से अपनी प्रिपरेशन को रीओरिएंट करना पड़ेगा। अब आपको अगर आप टारगेट कर रहे थे 90 प्लस क्वेश्चंस, अब आपको 95 प्लस क्वेश्चंस टारगेट करके प्रिपरेशन करना पड़ेगा। और ये पाँच प्लस या फिर कह लीजिए पाँच या सात प्लस क्वेश्चंस हमेशा ये क्या बफर में रखने पड़ेंगे कि कल को ये डिलीट हो सकता है। मैंने जो पहला वीडियो बनाया था ना, रात को बैठ के मैंने प्रीलिम्स दे के आया था चौदह मई को, और आप पास में जाके एक वीडियो देखना मेरे वीडियो उसमें पढ़ा होगा, चैनल पे पढ़ा होगा, तो मैंने वो चीज़ बोली थी, लास्ट चीज़ बोली थी, कट ऑफ किस पर डिपेंड करेगी, और कट ऑफ उसी पर डिपेंड की है आज के दिन में कि आपके दो चीज़ें, सीट्स कम, मतलब पोस्ट नहीं बढ़ी, और दूसरा कि आपके आयोग ने वो हरकत की है जिसके लिए वो फेमस है, इनफेमस है कह लीजिए, ठीक है, कि उसने फिर से ढेर सारे क्वेश्चंस डिलीट कर दिया, आंसर चेंज कर दिया, ठीक। तो ढेर सारे लोगों का एक साल का सपना टूट गया और कहते हैं ना हार्ट ब्रेक हुआ बहुत ढेर सारे बच्चों का। नेक्स्ट है कि what I did different from last two years, है ना। कई लोगों ने पूछा कि आ, आप कैसा क्या किए कि सौ क्वेश्चंस बन रहे थे आपको। पहली बात मैं बोल दूं कि ये mix of prep plus luck था, ठीक है। ये कोई अगर आपसे बोल रहा है, है ना, कोई आपसे बोल रहा है कि आ, यार मैं ना इतना अच्छा प्रिपरेशन करके गया था कि मेरा तो सौ क्वेश्चन हर बार सही होते हैं, ठीक है, आ, बहुत मुश्किल होता है ऐसा। मैं भी जितने भी लोग मिले मिले मुझसे, तो मैंने सबसे यही बोला यार कि ये वो दिन अच्छा था मेरा कि हाँ, वो एक होता है ना कि कुछ कुछ पेजेस होते हैं आपके, मतलब आप पेज जो क्वेश्चन के होते हैं इस साल इस साइड इस साइड जो क्वेश्चन पेपर होता है, तो इस तरह के जो पेजेस आपको चार पांच सही हो जाते हैं ना, एक फ़्लो बन जाता है आपका, और आपकी लक अच्छा काम करता है कि वो आपके लगाए हुए क्वेश्चन आ जाते हैं या फिर देखे हुए क्वेश्चन आ जाते हैं, वो आपका अच्छा काम करता है और आपके मार्क्स अच्छे बन जाते हैं, ठीक है, आपके मार्क्स अच्छे बन जाते हैं, ठीक। लेकिन एक चीज़ मैंने कुछ थोड़ा डिफरेंट की मैं मतलब बताना चाहूँगा इस पर, इस बार पे, और मैं ऐड करना चाहूँगा। वो डिफरेंट चीज़ ये थी, वो डिफरेंट ही चीज़ ये थी कि मैंने क्या किया ना कि इस बार जो स्ट्रैटेजी चेंज कर दी अपने। अब मैंने uppsc जो हैंगओवर था मेरा उससे निकल गया मैं बाहर, और मैं uppsc के जो अप्रोच था कि मैं क्रिटिकल थिंकिंग और वो रट्टा नहीं मार पाऊँगा, मुझे अपने आप को मैंने फीड करा रखा था कि यार मैं तो रट्टा मार ही नहीं सकता हूँ, उस चीज़ से मैं बाहर निकल गया और मैं अपने आप को इस बार फीड कराया कि नहीं मैं रट्टा मार सकता हूँ, ठीक। और रट्टा किन किन चीज़ों का मारना था मुझे, मुझे करंट अफेयर का, ठीक है, one liner का रट्टा मारना था। और लाइन वन लाइनर्स की मैंने अलग से एक तीन चार पीडीएफ बनाए। पीडीएफ कहाँ से बनाए, मैंने घटना चक्र का जो पूरी किताब थी ना उसको मैंने अलग अलग सब्जेक्ट्स का बना रखा है one liner, और ख़ासकर साइंस का, साइंस में भी बायो का, ठीक है, फिर एनवायरनमेंट का, एनवायरनमेंट का, ठीक, फिर मैंने एंशिएंट एंशिएंट हिस्ट्री का बनाया, एंशिएंट हिस्ट्री का बनाया। मेडाइवल मैं कभी पढ़ के नहीं जाता, ठीक है, मेडाइवल हिस्ट्री मैं कभी भी पढ़ के नहीं जाता क्योंकि मुझे वो मेंस में भी काम नहीं देता है, तो मैं कभी ये पढ़ के नहीं जाता हूँ। और वो चार क्वेश्चन आए, पांच क्वेश्चन आए, मुझे कोई मतलब नहीं है उससे, ठीक है, वो आएगा तो मैं छोड़ दूंगा, एकदम क्लियर कट है। अगर वो पेपर दस तक क्वेश्चन आ जाएंगे तो मेरे लिए, मेरे लिए पेपर वो चालीस नंबर का हो चुका है। मैं बहुत क्लियर रहता हूँ अपने अप्रोच में, ठीक। तो लेकिन इन चीज़ों का मैंने इस बार कहा कि इनसे के जो क्वेश्चंस आते हैं वो रिपीटेशन रिपीट रिपीटेशन पे आते हैं और मैं इनको अच्छे से पढ़ के जाऊँगा, ठीक। तो इसका मैंने one liner पीडीएफ बनाया, मैं कोशिश करूँगा कि इसको ड्राइव पे अपलोड करके शेयर कर दूँगा आपके साथ, या फिर आ, ड्राइव पे अपलोड रहेगा ज़्यादा अच्छा रहेगा। टेलीग्राम पे थोड़ा सा क्या होता है ना कि गायब हो जाता है, है ना, थोड़ा सा नए नए पोस्ट आते रहते हैं तो वो गायब होने लगता है और पीछे चला जाता है, ठीक। तो उस चीज़ पे हम काम कर लेंगे और इस चीज़ पे मैंने काम किया, ठीक है। और इस चीज़ को मैंने फैक्ट्स बहुत रटे हैं, मैंने फैक्ट्स बहुत रटे हैं इस बार कि किसी भी तरह से मेरे को चीज़ कोई गलती ना हो। ये चीज़ थोड़ा सा मुझे हैम्पर की कि एक दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन जो होते हैं जो मल्टीपल लाइन के क्वेश्चन थे वो मुझे आ, कहते हैं ना कि आ, वो आ, समझने में थोड़ा सा इशू आ रहा था, लेकिन मैंने रीओरिएंट कर लिया क्योंकि मैंने ढेर सारे uppsc के टेस्ट सीरीज लगाई हुई है, uppsc के टेस्ट पेपर प्रीलिम्स क्लियर किया हुआ है, तो वो थोड़ा सा एक हेल्प कर रहा था, ठीक है ना। और ये चीज़ मैं तभी कर पा रहा था कि जब मेरा बेस एग्जामिनेशन बेस जो है ना, मतलब कहने का मतलब पॉलिटी, पॉलिटी, हिस्ट्री, मॉडर्न, खासकर मॉडर्न और ज्योग्राफी अच्छे से तैयार था, ठीक। तो इस पे फोकस करना मेरे लिए आसान हो गया, इस चीज़ पे फोकस करने के लिए मेरे लिए आसान हो गया था, तो मैं आराम से कर लिया इस चीज़ को, ठीक। तो इस चीज़ पे मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि what help मी, है ना, तो उसको थोड़ा सा डिटेल वीडियो रहेगा और बहुत ही इमेजिन करना है ना, जिसको कहते हैं कि maths of clearing prelims examination, गणित किसी भी एग्जाम को क्लियर करने का और एग्जाम को समझने का गणित जो होता है ना वो आपका क्लियर है तो आपको अपने दिमाग पे, दिमाग को ओरिएंट करने में, एक ओरिएंटेशन देने में बहुत आसान हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है motivation is temporary, discipline is permanent. ये याद रखना कि अगर मैं आपको अभी मोटिवेट करा रहा हूँ ना, हो सकता है वीडियो देखते देखते एक दो एक दो दिन तक आप मोटिवेटेड रहो, या फिर कोई और होगा जो आपको मोटिवेशन कर दे रहा है। और हो सकता है कि ये जब प्रिपरेशन लंबी हो रही होगी आपकी और लेटर फेज में आओगे, हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर सिलेक्शन हो जाए, हो सकता है इस साल किसी एग्जाम में आपका सिलेक्शन हो जाए, तो ये लेटर फेज मान लो चल रहा हो आपका, या फिर आप स्टार्ट कर रहे हो प्रिपरेशन, आपको जस्ट पहला साल है और आप एक दो साल फेलियर देखते हो, तो आप ये समझो कि मोटिवेशन काम नहीं आता है। मोटिवेशन देने वाले लोग अगल बगल हट जाते हैं, है ना, लोग चेंज हो रहे होते हैं। ये एग्ज़ाम ऐसा है कि आपकी जो सराउंडिंग है ना वो विद टाइम चेंज हो रही होती है, चाहे वो पेरेंट्स के रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, या फिर आप कह लीजिए लव लाइफ कह लीजिए आपकी, आपकी फ्रेंडशिप कह लीजिए, ढेर सारे लोग अलग अलग जगह पे सेटल हो रहे होंगे, शादियाँ हो रही होंगी, बहुत कुछ हो रहा होगा, लेकिन आप उसी जगह पे स्टक हो गए, अपने ड्रीम्स के पीछे भाग रहे होगे, सिविल सर्विसेज के ड्रीम के पीछे भाग रहे होगे। तो उस केस में ना मोटिवेशन सेल्फ ड्रिवन होता है, और वो किससे आता है, वो डिसिप्लिन से आता है। जिसमें डिसिप्लिन ये होता है कि आप अपने टारगेट सेट करते हो, ठीक है, और टारगेट सेट करते हो, उनको मीट करते हो, ठीक है, और उसके बाद उससे आपको मोटिवेशन आता है कि अगर मैं ये टारगेट अचीव कर रहा हूँ, है ना, या स्मॉल स्मॉल टारगेट बढ़ा के एक बड़ा जो टारगेट है मैं उसको अचीव करते चल रहा हूँ, तो आपको मोटिवेशन हमेशा स्टे रहेगा आपके साथ, आपके साथ हमेशा बना रहेगा कि एग्ज़ाम क्लियर तो करूँगा मैं, मैं वुड बी सिविल सर्वेंट हूँ, वुड बी सिविल सर्वेंट हूँ, चाहे वो एसडीएम हो, चाहे वो डीवाईएसपी हो, चाहे वो किसी भी पोस्ट पे हो, है ना। पहला टारगेट तो यही रहता है ना, चौवन सौ प्लस, चौवन सौ पे ग्रेड की जॉब आपको मिल जाए, ठीक है। तो आ, ये पॉइंट हो गया, ठीक है। आप इसको समझना पड़ेगा कि डिसिप्लिन लाना ज़रूरी है, अपने आप को एक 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 कहते हैं ना, ढर्रे पे लाना बहुत ज़रूरी है। आपको, आप मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको जानना ज़रूरी है कि मेंस कितने दिन में हो जाना चाहिए, फिर प्रीलिम्स कब से स्टार्ट करें और इन चीज़ों को कितना कितना टाइम देना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट। अब आप ये समझो ना कि 2024 डिफरेंट होना चाहिए। डिफरेंट किस मायने में? सिलेक्शन होना चाहिए, सिलेक्शन होना चाहिए दोस्त। प्रीलिम्स का डिस्कशन नहीं होना चाहिए कि यार कितने क्वेश्चन सही हो गए, कितने क्वेश्चन चेंज कर दिया, कितने क्वेश्चन क्या हो गए, ठीक है। कोई मतलब नहीं रहता। कल को तुम प्रीलिम्स निकाल लोगे भी ना और मेन से बाहर हो जाओगे, कोई मतलब नहीं है, ठीक। तो इस पे काम करो कि अगले साल तुम सिलेक्शन लेके दिखाओगे। मे बी अगले साल क्या है ना कि आपका इलेक्शन ईयर है, लोकसभा का इलेक्शन ईयर है, ठीक। और हो सकता है कि मैं फिर से वही बात बोलूँगा नहीं कि, क्योंकि ढेर सारे इस पे बातें होती हैं कि ये आ गया वो आ गया, क्योंकि आप देखो ना bpsc में, bpsc में उसमें भी करीब टू हंड्रेड फिफ्टी प्लस सीट्स आई हुई हैं, ठीक है। तो उनका भी पोस्ट बहुत कम हो रखी है, लेकिन आरएएस में काफ़ी अच्छी सीट्स आई हुई हैं, ठीक है। Four hundred plus, four hundred fifty plus seat आई हुई हैं अपर, अपर पीसीएस के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, और एक चीज़ और है कि बड़ा मतलब होता है ना कि कोरोलरी बैठ नहीं रही है, है ना, सिमेट्री बैठ नहीं रही है, क्योंकि uppsc के सीट्स बढ़ रहे हैं और स्टेट पीसीएस के सीट्स घट रहे हैं, ठीक है। ये क्यों हो रहा है आपको खुद अपने गवर्नमेंट से पूछना चाहिए। लेकिन फिर भी आप एक सीट पक्की करो, सिविल सर्वेंट बनो और यहाँ सिलेक्शन लेके दिखाओ, क्योंकि अगर आपको नहीं लोगे ना तो धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ता जाएगा, आप स्लो होते जाओगे और अलग अलग आपकी अगल बगल जो डिमांड है ना वो बढ़ती चली जाएगी लोगों की आपसे, ठीक है। सिचुएशंस की हर एक स्टेटस, हर एक जो क्या कहते हैं आप इंसान होता है ना, वो एक स्टेटस लेके आता है प्लस एक रोल लेके आता है, और स्टेटस जैसे जैसे चेंज आपका नहीं होगा और रोल की डिमांड बढ़ती जाएगी आपके लाइफ में, चाहे वो भाई की हो, चाहे वो लवर की हो, चाहे वो पति की हो, चाहे वो बेटे की हो, वो आपके साथ आपका रोल चेंज होगा और डिमांड बढ़ती जाएगी, तो आपको वो भी मैच करना है। तो इस टाइम को साथ, अपने टाइम को अपने साथ रखिए और 2024 को अलग बनाइए। अलग किस तरह से होगा वो आप डिसाइड करोगे, प्लानिंग किस तरह से होती है थोड़ी सी हेल्प कर सकता हूँ मैं, लेकिन पूरी की पूरी आपको उस पर फॉलो जो करना है ना, आपको जो डिसिप्लिन लानी है वो आप लाओगे, ठीक। तो चलिए इसी के साथ मैं कुछ आ, कुछ पॉइंट्स ये चीज़ बताना चाहता था, और एक लाइन जो बोलना चाहूँगा जो मेरे बहुत क्लोज़ है, है ना, तो वो मैं आपको बताना चाहता हूँ।
तो ये लाइन है, एक मूवी है शॉशैंक रिडेम्पशन, आईएमडीबी की लिस्ट पे टॉप 250 जो मूवीज़ हैं उसका टॉप पे है ये। तो उसकी लाइन है, remember red, hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies. I will be hoping that this letter finds you and finds you well. तो मेरा वीडियो इसी लाइन पे था कि hope is a good thing, है ना। होप कीजिए कि आप अच्छा करेंगे, होप कीजिए कि आप सेलेक्ट होंगे। और ये एग्जामिनेशन प्रीलिम्स आपको छोटा करने के लिए नहीं होता, आपको बड़ा करने के लिए होता है। फेलियर्स आते हैं इंसान को उस सिचुएशन से निकलने के लिए, उसको रीओरिएंट करने के लिए, उसको रीजिक करने के, उसको हिलाने के लिए, उसको झकझोर देने के लिए। बड़ा इंसान फेलियर से बनता है। सक्सेसिव सक्सेस जो होता है ना, वो एक इंसान को बहुत बड़ा नहीं बना सकता, लेकिन जो फेलियर्स होते हैं वो इंसान को बड़ा बनाते हैं अपनी लाइफ में, पर्सनल लाइफ में और प्रोफेशनल लाइफ में। ठीक है, तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छे पोजीशन पे मिले और मैं होप करता हूँ कि जब आप ये सुन रहे हो तो आपके अंदर पॉजिटिविटी आए। ठीक है, thank you, thank you for watching this video. और मैं कोशिश करूँगा कि कुछ इसी तरह से अच्छे वीडियोस बनाते रहूँ और आपके प्रिपरेशन को अच्छा बना, अच्छा करता रहूँ। Thank you.